Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ, जानेंगे आ, कुछ मैसेजेस पता करेंगे आपके पर्सन की तरफ से जिनको आप बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। Messages from the person you miss a lot. Okay, तो देखते हैं क्या मैसेजेस देंगे आपके पर्सन जिनको आप बहुत ज़्यादा दिल से मिस कर रहे हो, दिन रात मिस कर रहे हो, और आपको जानना है कि उनके पास आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. और रीडिंग टाइमलेस है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचें आप देख सकते हैं। ओके, आ, पहला कार्ड है spiritual maturity, we have forgiveness, divine masculine and the garden. तो ये कुछ कार्ड्स आए हैं आपके लिए। ओके, मैं इन सारे कार्ड को ना इनके डिटेल्स जानना चाहूँगी। थोड़े से कार्ड्स और ले लेते हैं। ओके, मुझे लगता है अभी आप nocontactsituation में हो। आप में से ज़्यादातर लोग इन एंड आउट वाली कंडीशन है आपकी इस कनेक्शन की, ये चीज़ दिख रही है यहाँ पर। हम्म, यहाँ पर गाइज मुझे लगता है कि आपके पर्सन ने आपसे आ, काफ़ी रूड बिहेव रहा है पास्ट में आपके पर्सन का आपको लेकर, या फिर ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसा कह दिया जिसका पछतावा आपके पर्सन को अब खुद हो रहा है कि ऐसे नहीं कहना चाहिए था, या फिर बातचीत बिगड़ गई, या फिर ज़्यादा ही आपको डांट दिया किसी चीज़ को लेकर, या फिर आपकी कुछ इंसल्ट कर दी किसी मैटर में। हो सकता है ऐसी बातें हुई हो तो जिसकी वजह से nocontactsituation आ गई है। लेकिन अभी ये पर्सन दिल से चाहता क्या है कि ये आपको सॉरी बोले। ये पर्सन सॉरी फील कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन भूल जाते हैं कि आपका और इनका कनेक्शन बहुत स्पेशल है और जो भी है, पर इस कनेक्शन में अभी आपके पर्सन स्ट्रगल ही कर रहे हैं। उन्हें अभी पूरी तरीके से नहीं समझ में आ रहा है कि क्या किस टाइम पर बिहेव करना चाहिए, क्योंकि आपको स्पेशल भी मानते हैं और फिर आपके साथ इस तरह का बिहेवियर, तो ये चीज़ अब आपके पर्सन को समझ में आ रही है। तो पहला जो एक मैसेज है वो है सॉरी का। ये पर्सन सच में दिल से चाहते हैं आपको सॉरी बोल दें और आप इन्हें माफ़ कर दें। मुझे लगता है कि ये पर्सन कोई सरप्राइज़ आपके लिए ऑर्गेनाइज करने वाले हैं। देखो, या तो ये बातें अच्छी अच्छी बोलेंगे या फिर ये सच में आपके लिए कोई गिफ्ट वगैरह और ख़रीदने की कोशिश कर रहे हैं, और हो सकता है नियर फ्यूचर में आपको दे भी दे। सॉरी जब बोलेंगे तो ये हो सकता है फ्लावर्स दे दें आपको, फ्लावर्स, ठीक है, और ये भी हो सकता है कि कुछ अच्छा गिफ्ट दे दें, ठीक है, ये चीज़ें भी मुझे दिख रही है। और दूसरा एक ये मैसेज दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी मैनिफेस्ट कर रहे हैं इस कनेक्शन में, चाहे ये आपको बता रहे हैं या नहीं बता रहे इस बात के, इस इस बात को लेकर, लेकिन जो भी है ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं और, और आप दोनों का ही जो लेवल ऑफ स्पिरिचुअलिटी का जो लेवल है ना, वो काफ़ी ज़्यादा आप उसमें आगे बढ़ रहे हो, ये चीज़ें दिख रही हैं। और आपके पर्सन को फील भी होता है कि यस, जो भी हो रहा है प्रोसेस है, लेकिन ये आप अपने आप को चेंज करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि डेथ का कार्ड भी आया है, ये ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। ये पर्सन खुद को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत पोलाइट बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी काफ़ी स्ट्रगल मुझे आपके पर्सन की लाइफ में दिख रहा है। इस वजह से इन एंड आउट कंडीशन आ जाती है। लेकिन जो भी यहाँ पर चीज़ें हो रही है या जो भी हो चुकी है, आपके पर्सन को लगता है कि उनका एक्शन ठीक नहीं था, इसलिए वो सॉरी फील कर भी रहे हैं। ये चीज़ यहाँ पर आई है। और देखते हैं। हम्म, काफ़ी अकेला फील कर रहे हैं आपके पर्सन इस टाइम। इनको बहुत अकेलापन फील हो रहा है, बातचीत बंद हो गई है ना आपकी, इस वजह से। इसको पता है कि अभी बात शुरू करना भी ठीक नहीं होगा। देखो एक और इम्पॉर्टेंट मैसेज, चाहे ये अकेले हैं लेकिन फिर भी इसको पता है कि अभी बात करना ठीक नहीं है। ये खुद रोक रहे हैं खुद को, अभी बात नहीं करेंगे, थोड़ा टाइम लेंगे, लेकिन हाँ न्यू बिगिनिंग तो होगी, क्योंकि ना आपको लेकर काफ़ी रोमांटिक फीलिंग्स और अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा है आपके पर्सन को। आप इसके दिमाग पर हैवी है, ये चीज़ें भी हैं यहाँ पर। जब तक ये अपने अंदर इम्प्रूवमेंट्स नहीं लेकर आ जाते, जब तक ये अच्छी तरीके से बिहेव नहीं करते, अपने आप को हील नहीं करते, शायद तब तक ये रुकेंगे, ठीक है। देखो यहाँ से ना टू ऑफ कप्स का भी कार्ड है और स्ट्रेंथ का भी कार्ड है। वाओ, आएंगे तो हंड्रेड परसेंट, लेकिन अभी का जो सिनेरियो दिख रहा है वो ये है कि अभी इन्होंने स्ट्रेंथ रखी है। देखो नो डाउट कि ये सोल कनेक्शन है, क्योंकि डिवाइन मैस्कुलिन का भी कार्ड है यहाँ पर, अभी टू ऑफ कप्स का भी कार्ड आ गया है। ये समझ चुके हैं कि आपके साथ एक बहुत ही स्पेशल बॉन्ड बन गया है, स्पेशल बहुत ही कनेक्शन बन गया है ये, और ये आपके पास आते हुए दिख भी रहे हैं, लेकिन जब तक इनफ स्ट्रेंथ नहीं आ जाती और मतलब जैसे कि अपने खुद के वीकनेस, जो भी कमियां हैं इसके अंदर या जैसा भी बिहेवियर ये रख रहे हैं आपके लिए, जब तक इन सारी चीज़ों में बदलाव नहीं आ जाता तब तक शायद ये अभी नहीं बात करेंगे आपसे। ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। तो यही कुछ मैसेजेस हैं जो इसके मन में हैं। देखो पहला तो सॉरी फील कर रहे हैं, दूसरा ये है कि सरेंडर कर दिया ये कनेक्शन, और दूसरा ती, तीसरा मैसेज ये है कि ये आपके साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग bonding अब इनको फील होने लग गई है और इनको पता है कि आपके साथ ये बहुत ही डीप कनेक्शन बन गया है क्योंकि ये डिवाइन कनेक्शन है। यहाँ से भी देख लेती हूँ मैं क्या आएगा आप लोगों के लिए। केमिस्ट्री है, देखो इस कनेक्शन में केमिस्ट्री है, भले ही चाहे ये बोलते हो कि यहाँ कोई केमिस्ट्री नहीं है, यहाँ कोई अट्रैक्शन नहीं है, बट केमिस्ट्री तो है, बिल्कुल है। और देख लेती हूँ मैं और क्या कार्ड्स आएंगे आपके लिए। फॉरगिविंग एंड लर्निंग, जितना ज़्यादा ये माफ़ी मांगेंगे ना उतना ज़्यादा सीखेंगे कि इनमें, क्योंकि फिर आप इन्हें बताओगे कि आपने आपको कहाँ हर्ट हुआ, कहाँ आप इस आपको इस पर्सन की बात गलत लगी, ठीक है, तो तब फिर ये पर्सन सीखेंगे कि हाँ इसको इस इस एरिया में कुछ थोड़ा चेंज लाने की ज़रूरत है, ऐसे बात करनी चाहिए या सामने वाले की फीलिंग्स को भी समझना चाहिए। Keep an open mind, but थोड़ा ना आप भी ज़्यादा दिल पर बातें मत लिया करो, क्योंकि your soulmate may differ from your unusual sorry from your usual type and expectations. तो आपके जो पर्सन है, आपके सोलमेट ही देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी आ गया है सोलमेट, ठीक है, लिखा हुआ आ गया है, और यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपके सोलमेट ना आपके यूजुअल टाइप से थोड़ा डिफरेंट है और आपकी एक्सपेक्टेशन से भी डिफरेंट है। तो कीप एन ओपन माइंड, थोड़ा ओपन माइंड रहा, रहा कीजिए। और देखो यहाँ से भी सोलमेट का ही कार्ड आ गया है, trust soulmate worth waiting for. Wow, हो सकता है ये पर्सन खुद भी कह रहे हैं कि अगर इन्होंने सरेंडर पे कर दिया ये कनेक्शन तो आप थोड़ा वेट करिए, क्यों, क्योंकि आप दोनों सोलमेट्स हैं और यहाँ पे ट्रस्ट भी बन गया आप दोनों के बीच में। इस दुनिया में किसी पे ट्रस्ट करना बहुत मुश्किल है, बट आप दोनों के बीच में ट्रस्ट बन गया है। तो थोड़ा सा ओपन माइंड रहिए, आपके पर्सन आपसे थोड़े से डिफरेंट हैं, वो थोड़ा ज़्यादा ही अपनी बातों को थोड़ा you know बहुत ही ज़्यादा रूड वर्ड्स में बोलते हैं अपनी बातें, लेकिन ये दिल के अच्छे हैं, आपके डिवाइन काउंटर पार्ट है। ओके, ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। कुछ और मैसेजेस देख लेते हैं। और ये तो कह रहे हैं कि अगर सरेंडर पर कनेक्शन गया है तो आप प्लीज़ वेट कीजिए, वेट करने के लिए कह रहे हैं। अगर आपको इस पर्सन पे ट्रस्ट है तो आप करिए वेट।
और देखते हैं क्या मैसेज आएंगे। You treat me like your prince और प्रिंसेस। तो आप तो इसको प्रिंस और प्रिंसेस की तरह ही ट्रीट करते हो, इस पर्सन को ऐसा फील होता है। You are honest with me. देखो इसको पता है कि आप ऑनेस्ट हैं, आप अच्छे हैं, ऑनेस्ट हैं। You are my soulmate. देखो कितने सारे सोलमेट के कार्ड आ रहे हैं, सारे सोलमेट के कार्ड ही आ रहे हैं। You are my soulmate. इसको पता लग गया आप इसके सोलमेट हैं, आपके साथ कनेक्शन नहीं टूट सकता, ये सारी बातें पता लग गई है। You and me deal with every situation well. Hmm, अच्छे से संभाल सकते हो आप दोनों मिलकर कोई भी situation. You love me for what I am. ये जैसे भी हैं फिर भी आप इनसे प्यार करते हो। आपके बारे में इस पर्सन को काफ़ी चीज़ें पता है, आपका कैसा नेचर है, बिहेवियर है, आप क्या सोचते हो इस पर्सन के बारे में, सब पता है। You hold me tight and you listen to me well. आप इसको बहुत ही अच्छे से सुनते हैं। You listen to me well. Okay, तो काफ़ी अच्छे मैसेजेस दिए हैं आपके पार्टनर ने। थोड़े से मैसेजेस और पता करेंगे, मेरे हैंडमेड मैसेजेस हैं कुछ, यहाँ से भी कुछ पता लगाते हैं, यहाँ से क्या मैसेजेस आएंगे। ओके, चलिए इनको पढ़ लेते हैं। I am not blind to the signs, I do see them. देखो इनको भी साइन नंबर ये सब मिल रहे हैं और ये अब समझ पा रहे हैं इनका मीनिंग क्या हो सकता है। My nerves have been getting the best of me. ये अपना बेस्ट करना चाहते हैं। I want to contact our mutual friends to ask about you. Some people don't want to see us together but I don't care. कुछ लोग हैं जो आप दोनों को साथ देखना चाहते नहीं है, बट इसको परवाह नहीं है उनकी। All I want is to see you again. दोबारा देखना इस पर्सन को, आपको। I will always keep you safe. I will always keep you safe. देखा, आपके ट्रू सोलमेट हैं ये। I have options but I only want you. इसके पास ऑप्शन है लेकिन फिर भी ये चाहते सिर्फ आप ही को हैं। Okay, I may not always there with you but I will always there for you. तो अभी तो ये आपके साथ नहीं हो सकते हैं बट ये फ्यूचर में हमेशा आपके साथ रहेंगे। I am awakening. देखो अवेकनिंग हो रही है इस पर्सन की। You never leave my thoughts. The love was so intense that it scared me.
I want to love with you again. Try to keep myself busy to stop thinking about you. I'm focused on work. Being in love with you makes every day an interesting one. I love you. Wow. Found spirituality and gifts. तो देखो ये अपने वर्क पर focus कर रहे हैं, पर ये हमेशा आपके बारे में सोचते हैं और कभी-कभी ऐसा भी करते हैं कि आ, कुछ अलग काम करते हैं ताकि आपके बारे में सोचे ना, लेकिन आपके बारे में सोचना बंद नहीं कर पाते क्योंकि आपसे प्यार करते हैं, आपके सोलमेट हैं, that is why आप दोनों की एनर्जी एक दूसरे तक पहुंचती है, इसीलिए आप दोनों कभी भी एक दूसरे को भुला नहीं पाते और हमेशा याद करते हो। तो यस, थोड़े चेंजेस आने हैं इस पर्सन के बिहेवियर में, और जब सॉरी फील कर रहे हैं तो ऑब्वियसली लेकर भी आएंगे और आपको एक टाइम आने पर सॉरी कह भी देंगे। तब तक आप मैनिफेस्ट करते रहो। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो ये रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।